नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय सतत शिक्षा विधालय प्रमाण पत्र कार्यक्रम खाद्य और पोषण में प्रमाण पत्र CFN CFN तीन भोजन में अर्थशास्त्र खंड दो सरकारी नीतियाँ एवं कार्यक्रम इकाई सात पूरक पोषण कार्यक्रम। इकाई सात में आप केंद्र तथा राज्य स्तर पर भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए विभिन्न पूरक पोषण कार्यक्रमों का अध्ययन करेंगे। इन कार्यक्रमों के माध्यम से समाज के ऐसे वर्ग की पोषण आवश्यकताओं करने में सहायता मिलती है, जो पोषण की कमी से अधिक प्रभावित होते हैं। इकाई की रूपरेखा। सात दशमलव शून्य उद्देश्य। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप टाइम्स देश में चल रहे विभिन्न पोषण कार्यक्रमों की शुरुआत और उनकी कार्य पद्धति को समझ सकेंगे और टाइम समन्वित बाल विकास सेवा की समन्वित पद्धति को समझ सकेंगे। सात। एक प्रस्तावना। ग्रामीण और शहरी इलाकों में समाज के कमजोर वर्गों के बच्चों और औरतों को उपयुक्त पोषण उपलब्ध कराने के उद्देश्य से सरकार ने केंद्र और राज्य स्तरों पर कुछ पोषण कार्यक्रम प्रारंभ किए हैं। इसे पोषण स्तर को सुधारने के महत्वपूर्ण तरीकों के रूप में माना जा रहा है। इसीलिए केंद्र एवं राज्य सरकारों द्वारा देश की विविध पंचवर्षीय योजनाओं में इन कार्यक्रमों के लिए धन की विशेष रूप से व्यवस्था की गई है। सात। दो पोषण कार्यक्रमों का उद्देश्य। पोषण कार्यक्रमों का प्रमुख उद्देश्य जनसमूह के पोषण स्तर को सुधारना है। जैसा कि आप पाठ्यक्रम दो में पढ़ चुके हैं, भारत के सामने कुपोषण एक प्रमुख समस्या है। अल्पपोषण को कुपोषण की एक स्थिति के रूप में माना जाता है, जिसका कारण है आवश्यकता से कम आहार लेना। अल्पपोषण प्रायः ग्रामीण जनजातियों तथा शहरी गंदी बस्तियों में रहने वाले आर्थिक रूप से पिछड़े हुए लोगों में पाया जाता है। राष्ट्रीय पोषण ब्यूरो द्वारा किए गए आहार सर्वेक्षण से यह ज्ञात हुआ है कि विभिन्न राज्यों में जितने भी घरों का सर्वेक्षण किया गया, उनमें से 50 प्रतिशत लोग ऐसा भोजन करते हैं जो उनकी ऊर्जा और प्रोटीन संबंधी अथवा दोनों ही आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अपर्याप्त है। पोषण संबंधी जानकारी न होने के कारण कुपोषण समाज के अन्य वर्गों में भी हो सकता है। आता पोषण कार्यक्रमों का उद्देश्य है अल्पपोषण का मुकाबला करना। दो अल्पपोषण का मुकाबला करने के लिए लोगों को शिक्षित करना। सात दशमलव तीन पूरक भोजन की आवश्यकता। उद्देश्यों की पूर्ति तथा सबसे अधिक जरूरतमंद लोगों को लाभान्वित करने के लिए पोषण स्तर को मापने के लिए कोई मापदंड होना जरूरी है। शिशु एवं बाल मृत्यु।
किसी समुदाय में शिशु मृत्यु दर से उस समुदाय के लोगों के स्वास्थ्य की जानकारी प्राप्त की जा सकती है। यद्यपि भारत में पिछले तीन दशकों में शिशु मृत्यु दर में गिरावट आई है, फिर भी अन्य विकासशील देशों की तुलना में यह बहुत ज़्यादा है। प्रायः 40 से 45 प्रतिशत शिशुओं की मृत्यु उनकी नवजात अवस्था अर्थात जन्म के एक माह की अवधि में ही हो जाती है। शिशु मृत्यु दर का इतना अधिक होने का प्रमुख कारण माताओं का कुपोषित होना होता है। गर्भावस्था में व जन्म के बाद शिशु अपनी पोषण आवश्यकताओं के लिए मां पर निर्भर रहते हैं। इसलिए शिशु मृत्यु को रोकने या कम करने के लिए गर्भावस्था व स्तनपान के दौरान माताओं को उपयुक्त पोषण दिया जाना चाहिए। भारत में बाल मृत्यु दर अर्थात एक वर्ष से पाँच वर्ष की अवस्था के बच्चों की मृत्यु दर भी बहुत अधिक है। राष्ट्रीय पोषण संस्थान के अनुसार इस आयु वर्ग के बच्चे कुल आबादी का प्रायः साढ़े सोलह प्रतिशत है, पर इस आयु वर्ग में मृत्यु संपूर्ण देश की कुल मृत्यु दर का 40 प्रतिशत है। बाल मृत्यु दर के इतना अधिक होने का प्रमुख कारण अपर्याप्त तथा कम पोषक भोजन है। जैसा कि आप पाठ्यक्रम दो में पढ़ चुके हैं कि छह माह की अवस्था के बाद शिशु को मां के दूध के अलावा पूरक आहार की आवश्यकता होती है। भारत में निम्न आयु वर्ग के बच्चों को पूरक आहार मिलना तब शुरू होता है जब वह डेढ़ वर्ष से दो वर्ष के हो जाते हैं। पूरक आहार की देर से शुरुआत होने के कारण बच्चे की बढ़त में बाधा आती है तथा पोषण की कमी के अन्य लक्षण पैदा हो जाते हैं। भोजन की अपर्याप्तता के कारण उत्पन्न प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण स्कूल जाने से पूर्व के आयु वर्ग वाले बच्चों की एक प्रमुख समस्या है। आता मृत्यु दर को कम करने के लिए बच्चों के भोजन में ऊर्जा व प्रोटीनयुक्त भोजन सही मात्रा में देना चाहिए। पोषण संबंधी अन्य समस्याएँ। गर्भवती औरतों और बच्चों में खून की कमी और बच्चों में विटामिन ए की कमी दो पोषण संबंधी मुख्य समस्याएँ हैं, जिनका पूरे देश को सामना करना पड़ रहा है। जैसा कि आप जानते हैं, एनीमिया, खून की कमी, मुख्यतः लौह तत्व की कमी से होता है। खून बनाने के लिए लौह तत्व एक महत्वपूर्ण खनिज लवण है। सामान्य स्त्री की अपेक्षा गर्भवती स्त्री को अधिक मात्रा में लौह तत्व की आवश्यकता होती है। इसका कारण उसकी निजी आवश्यकता तो होती ही है, साथ ही गर्भ में पलते शिशु को भी इसकी आवश्यकता होती है। शैशवकाल में गर्भावस्था के दौरान बने लौह तत्व के संग्रह से ही बच्चे की पोषण आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, क्योंकि इस समय शिशु का प्रमुख भोजन मां का दूध होता है, जिसमें लौह तत्व काफी कम मात्रा में होता है।
संभवतः लौह तत्व का संग्रह शिशु को लौह तत्व उपलब्ध कराने का एक प्राकृतिक तरीका है। आता बच्चे में लौह तत्व के संग्रह के लिए मां को गर्भावस्था के दौरान पर्याप्त मात्रा में लौह तत्व लेना चाहिए। भारत में गर्भवती माताओं में एनीमिया एक प्रमुख समस्या है, जिसके कारण बच्चे के जन्म के दौरान माताओं की मृत्यु दर बहुत अधिक है। एनीमिया अथवा खून की कमी शिशु मृत्यु का भी बहुत बड़ा कारण है। आता गर्भावस्था में व बच्चा पैदा होने के दौरान मृत्यु दर को कम करने के लिए माताओं को प्रोटीन व ऊर्जा के अतिरिक्त खून बनाने में सहायक पोषक तत्व जैसे लौह तत्व, फोलिक एसिड इत्यादि पर्याप्त मात्रा में लेना चाहिए। विटामिन ए की कमी से उत्पन्न अंधापन देश की एक अन्य प्रमुख पोषण समस्या है। बच्चों को विटामिन ए युक्त पर्याप्त आहार देने से 80 प्रतिशत तक अंधापन रोका जा सकता है। जैसा कि आप पाठ्यक्रम एक में पढ़ चुके हैं कि भारतीयों के आहार में विटामिन ए का प्रमुख स्रोत बीटा कैरोटीन है। सब्जियों या फलों का पीला संतरी भाग बीटा कैरोटीन विटामिन ए का पूर्वगामी पदार्थ है, अर्थात यह शरीर में विटामिन ए में परिवर्तित हो जाता है। बीटा कैरोटीन से भरपूर फल व सब्जियां जैसे गाजर, पपीता, आम, हरी पत्तेदार सब्जियां मौसमी होती हैं, ये वर्ष भर उपलब्ध नहीं रहती। लेकिन हमारे शरीर में इस विटामिन को संग्रह करने की क्षमता होती है। आता बच्चों में अंधेपन को रोकने के लिए विटामिन ए के पर्याप्त संग्रह की आवश्यकता है। अतः बच्चों को विटामिन ए की ज्यादा मात्रा देनी चाहिए। भारत के कुछ भागों में गलगंड एक अन्य पोषण की समस्या है। यह आयोडीन की कमी के कारण होता है। आयोडीन हमें समृद्धि भोजन और आयोडीन से भरपूर मिट्टी में उगाए खाद्य पदार्थों से प्राप्त होता है। यह खनिज पहाड़ी प्रदेशों की मिट्टी और समुद्र से दूरी पर स्थित इलाकों में कम पाया जाता है। इसलिए ऐसे प्रदेशों में उत्पन्न होने वाले भोजन में आयोडीन की कमी होती है। थायराइड ग्रंथियों के द्वारा थायराक्सिन हार्मोन के निर्माण के लिए आयोडीन की आवश्यकता पड़ती है। आहार में आयोडीन की अपर्याप्त मात्रा होने से थायराइड ग्रंथि का आकार बढ़ जाता है, इसे गलगंड कहते हैं। आपने कुछ व्यक्तियों की गर्दन में बढ़े हुए भाग को देखा होगा। यह गलगंड के कारण होता है, क्योंकि थायराइड ग्रंथि गले में पाई जाती है। गलगंड एक स्थानिक बीमारी है, अर्थात विशेषतः कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है।
अतः उस क्षेत्र के लोगों के आहार में आयोडीन की कमी को पूरा करना आवश्यक है। आहार में पोषक तत्वों के सम्मिलित करने के संबंध में निम्नलिखित पूरक उपाय करने होंगे। एक छह वर्ष से कम आयु के बच्चों में कुपोषण को रोकने के लिए गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं तथा स्कूल जाने से पूर्व की आयु के बच्चों के आहार में ऊर्जा एवं प्रोटीन युक्त आहार की पूर्ति। दो गर्भवती माताओं और शिशुओं में एनीमिया, खून की कमी को रोकने के लिए उनके आहार में लौह तत्व व फोलिक एसिड की पूर्ति। तीन बच्चों में अंधेपन की कमी को रोकने के लिए आहार में विटामिन ए की पूर्ति। चार आयोडीन की कमी वाले क्षेत्र के लोगों के आहार में आयोडीन की पूर्ति। बोध प्रश्न एक समुदाय के कौन से वर्ग पोषण की कमी से अधिक प्रभावित होते हैं और क्यों? दो भारत में पोषण की प्रमुख समस्याएँ कौन-कौन सी हैं? सात दशमलव चार पोषण कार्यक्रम। अनेक राज्यों में कई प्रकार के पोषण कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। केंद्र सरकार परामर्श देने वाली संस्था के रूप में काम करती है, जबकि अन्य कार्यक्रमों के लिए अधिकांश धन राज्य सरकारों से आता है। यद्यपि कुपोषण की समस्या पंचवर्षीय योजनाओं के शुरू होने के समय से ही पहचान ली गई थी तथा इससे जूझने के लिए अनेक योजनाएँ प्रारंभ की गई थी, फिर भी प्रथम तीन योजनाओं अर्थात 1950 से उन्नीस सौ उनहत्तर तक पोषण स्वास्थ्य क्षेत्र का मात्र एक घटक ही बना रहा। चौथी योजना में ही इस संबंध में समन्वित दृष्टिकोण अपनाया गया। सात दशमलव चार एक व्यावहारिक पोषण कार्यक्रम, अप्लाइड nutrition प्रोग्राम। व्यावहारिक पोषण कार्यक्रम का प्रारंभ 1960 में हुआ और 1973 तक इस पर प्रायः सभी राज्यों में तेजी से कार्य होता रहा। इसका अब केवल ऐतिहासिक महत्व ही है। इसके तीन प्रमुख घटक थे उत्पादन, उपभोग और प्रशिक्षण। उत्पादन घटक के माध्यम से किसानों को अधिक पौष्टिक भोजन जैसे अंडे, मछली, सब्जियों, फल आदि जो विटामिन ए और सी से भरपूर होते हैं, उगाने के लिए बढ़ावा दिया जाता था। इसके लिए ग्रामीण इलाकों में सामूहिक मुर्गी पालन तथा मछली पालन की इकाइयों की व्यवस्था करना, विद्यालयों में सामूहिक उद्यान और ग्रामीण घरों में रसोई लगाने के प्रयत्न किए गए थे। इसके लिए औजार, बीज, जानकारी इत्यादि सरकार द्वारा उपलब्ध कराए जाते थे। उपभोग घटक के अंतर्गत इस प्रकार से उत्पन्न भोजन का एक हिस्सा छह वर्ष से छोटे बच्चों, गर्भवती तथा स्तनपान कराने वाली महिलाओं को दिया जाता था।
इस कार्यक्रम का तीसरा घटक था शिक्षा, जो सरकार तथा इसकी विभिन्न संस्थाओं द्वारा आयोजित प्रशिक्षण कार्यक्रमों तथा मुर्गी पालन, मछली पालन, बागवानी तथा गृहविज्ञान के माध्यम से दी गई। सात दशमलव चार। दो मध्याह्न भोजन कार्यक्रम, मिड डे मील प्रोग्राम। मध्याह्न भोजन कार्यक्रम की शुरुआत शहरी इलाकों में प्राय व्यावहारिक पोषण कार्यक्रम के साथ ही हुई थी। इसका प्रमुख उद्देश्य बच्चों को नियमित रूप से स्कूल जाने के लिए प्रोत्साहित करना तथा बीच में स्कूल छोड़ देने वाले बच्चों की संख्या को कम करना था। छह से ग्यारह वर्ष तक की आयु के स्कूल जाने वाले बच्चे इस योजना से मुख्यतः लाभान्वित हुए। इस कार्यक्रम के अंतर्गत बच्चों को ऐसा आहार दिया जाता है जो उन्हें प्रतिदिन 300 कैलोरी और 8 से 12 ग्राम तक प्रोटीन प्रदान करता है। यह कार्यक्रम मुख्य रूप से केयर नामक संस्था द्वारा और राज्य सरकारों द्वारा दी गई वित्तीय सहायता से प्रारंभ हुआ था। जिन स्थानों पर व्यावहारिक पोषण कार्यक्रम प्रचलित थे, वहाँ सामुदायिक बगीचे लगाए गए और उनसे उत्पन्न खाद्य पदार्थों का इस कार्यक्रम के लिए इस्तेमाल किया गया। सात दशमलव चार। तीन विशिष्ट पोषण कार्यक्रम, स्पेशल nutrition प्रोग्राम। पोषण की कमी से अधिक प्रभावित होने वाले वर्गों की आवश्यकता को पूरा करने के लिए सरकार ने क्रैश, लघु कार्यक्रमों के रूप में केंद्र सरकार द्वारा 1970 से 71 में विशिष्ट पोषण कार्यक्रम की शुरुआत की। बाद में पंचवर्षीय योजना के दौरान न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम के अंतर्गत इसे राज्यों को सौंप दिया गया। यह कार्यक्रम केयर द्वारा दी गई बाहरी सहायता तथा विश्व खाद्य कार्यक्रमों पर भी बड़ी मात्रा में निर्भर था। इस कार्यक्रम के अंतर्गत जन्म से लेकर छह वर्ष की आयु तक के प्रत्येक ने सौ कैलोरी और आठ से बारह ग्राम तक प्रोटीनयुक्त भोजन दिया जाता है। वर्टिकल बार गर्भवती तथा स्तनपान कराने वाली महिलाओं को प्रतिदिन 500 कैलोरी तथा 25 ग्राम तक प्रोटीन युक्त पूरक भोजन दिया जाता है। छठी पंचवर्षीय योजना की समाप्ति तक 11 करोड़ लोग इस योजना से फायदा उठा चुके हैं। सात अप्रैल 2004 समन्वित बाल विकास सेवा, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज। देश की पोषण समस्याओं के लिए उत्तरदायी विभिन्न तत्वों के महत्व को समझते हुए 1975 से 76 के वर्ष में इन कार्यक्रमों में एक समन्वित प्रयास की शुरुआत हुई। चित्र सात।
एक, इस कार्यक्रम के अंतर्गत बच्चों का सर्वांगीण विकास भी सम्मिलित है। इसके अंतर्गत पोषण स्तर, स्वास्थ्य विज्ञान, स्वच्छता, शिक्षा जैसे तत्व भी आ जाते हैं। यह आंगनवाड़ियों के माध्यम से कार्य करता है। सामान्यतः आंगनवाड़ी की कार्यकर्ता कोई स्थानीय औरत होती है, जो गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं तथा छह वर्ष से कम आयु के बच्चों को स्वास्थ्य, पोषण एवं शिक्षण की समन्वित सहायता प्रदान करती है। जिन क्षेत्रों में समन्वित बाल विकास सेवा शुरू की गई है, वहीं इस योजना के अंतर्गत व्यावहारिक पोषण कार्यक्रम को भी शामिल कर लिया गया है। सात अप्रैल 2005 रोग निरोधक पोषण कार्यक्रम, nutrition प्रोफिलैक्सिस। रोगनिरोध के नाम से जाने जाने वाले ये कार्यक्रम राज्य के स्वास्थ्य विभाग की ओर से चलाए जा रहे हैं। इस योजना के अंतर्गत तीन से छह वर्ष की आयु तक के सभी बच्चों को दो लाख आई यू से युक्त विटामिन ए का कैप्सूल दिया जाता है। ये कैप्सूल अंधेपन को रोकने के लिए छह महीने में एक बार दिया जाता है। इतनी ही मात्रा स्तनपान कराने वाली माताओं को भी दी जाती है, जिससे मां के दूध में विटामिन ए की मात्रा पर असर पड़ता है। पोषण में विटामिन की कमी से उत्पन्न अंधेपन को रोकने के लिए दूध में विटामिन ए कार्यक्रम शुरू किया गया है। यह कार्यक्रम 1980 में दिल्ली की मदर डेयरी से प्रारंभ किया गया था। तब से देश के तेरह राज्यों तथा दो संघ शासित क्षेत्रों को मिलाकर 31 डेयरियों में इसका विस्तार हो चुका है। इन डेयरियों में प्रतिदिन उनतीस दशमलव पाँच लाख लीटर दूध में विटामिन ए का फोर्टिफिकेशन किया जाता है। महिलाओं में खून की कमी को दूर करने के लिए गर्भवती महिलाओं को गर्भावस्था के उत्तरार्ध में लौह तत्व व फोलिक एसिड की गोलियां दी जाती है। चित्र सात दशमलव एक समन्वित बाल विकास कार्यक्रम। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। गलगंड की रोकथाम के लिए एहतियात के तौर पर साधारण नमक में ज़्यादा आयोडीन की मात्रा मिलाकर दी जाती है। शायद आपने खाना बनाने में इस्तेमाल होने वाले आयोडीन युक्त नमक की थैलियाँ बाजार में देखी होगी। सात दशमलव चार छह अन्य कार्यक्रम, अदर प्रोग्राम्स। उपर्युक्त आहार कार्यक्रमों के अतिरिक्त भारत सरकार के खाद्य विभाग ने देश के विभिन्न भागों में चौंतीस गतिशील इकाइयों, मोबाइल यूनिट्स की स्थापना की है। इनका उद्देश्य कम मूल्य या सस्ते स्थानीय आहार को लोकप्रिय बनाना, उपयुक्त भोजन करने की आदतों का विकास करना और पोषण शिक्षा का प्रचार करना है। इसे प्रभावशाली ढंग से चलाने के उद्देश्य से निदर्शनों का आयोजन।
फिल्म तथा अन्य प्रचार सामग्री, फोल्डर, पैम्फलेट, पुस्तिकाएँ, पोस्टर आदि का उपयोग किया जाता है। खाद्य विभाग ने पोषण शिक्षण और प्रशिक्षण के लिए देश के विभिन्न भागों में 33 आहार एवं पोषण प्रसार केंद्रों की स्थापना की है। इन्हें पहले डिब्बाबंदी एवं संरक्षण केंद्र के रूप में जाना जाता था। भारत सरकार द्वारा मिल्टोन नामक एक विशेष पेय भी प्रारंभ किया गया है, जो दूध और सब्जियों के प्रोटीन के मिश्रण से बनाया गया है। इसके लिए पाँच संयंत्र लगाए गए हैं तथा वितरण के लिए तैंतालीस हजार लीटर एक हजार नौ सौ सत्तासी से अट्ठासी मिल्टोन का उत्पादन किया जा रहा है। ऊर्जा युक्त स्नैक्स के उत्पादन व कुछ एक्सडेड खाद्य पदार्थों के उत्पादन के लिए भी संयंत्र लगाए गए हैं, जो प्रतिदिन तिरसठ मीट्रिक टन खाद्य पदार्थों का उत्पादन कर रहे हैं। इन खाद्य पदार्थों का प्रयोग विशिष्ट पोषण कार्यक्रमों तथा मध्याह्न पोषण कार्यक्रमों के अंतर्गत किया जा रहा है। कुछ राज्य सरकारों ने भी समाज के कमजोर वर्गों को पोषण से भरपूर खाद्य पदार्थों को एक निश्चित मात्रा में रियायती मूल्यों पर देना शुरू किया है। बोध प्रश्न तीन विशिष्ट पोषण कार्यक्रम क्या है? इसके प्रमुख उद्देश्य क्या है? चार समन्वित बाल विकास सेवा में कौन से पक्ष आते हैं? पाँच व्यावहारिक पोषण कार्यक्रम क्या है? इस कार्यक्रम में पोषक भोजन कैसे दिया जाता है? छह मिल्टोन से आप क्या समझते हैं? सात दशमलव पाँच सारांश। इस इकाई में आपने विभिन्न पोषण कार्यक्रमों के बारे में जानकारी प्राप्त की। इन कार्यक्रमों के प्रमुख उद्देश्य माताओं और बच्चों का विशेष रूप से ध्यान रखते हुए जनसमुदाय के पोषण स्तर को सुधारना है। पोषण की कमी के बहुत से कारण हैं। समन्वित बाल विकास सेवा कार्यक्रमों के आयोजन से कुपोषण का मुकाबला करने के लिए समन्वित तरीके का उपयोग किया जा रहा है। पोषण शिक्षा सभी पूरक पोषण कार्यक्रमों का एक महत्वपूर्ण घटक है। सात दशमलव छह शब्दावली। पूरक आहार वह अतिरिक्त आहार जो जीवित रहने के लिए जरूरी आहार और उसकी वास्तविक आवश्यकता पोषक तत्वों के बीच के अंतर को पूरा कर देता है। स्कूल पूर्व के आयु के बच्चों, गर्भवती तथा स्तनपान कराने वाली महिलाओं को ऊर्जा, प्रोटीन तथा अन्य पोषक तत्वों की अतिरिक्त आवश्यकता होती है। उनमें इन पोषक तत्वों की कमी को रोकने के लिए परक आहार दिया जाता है। रोग निरोधक, रोग से बचाव के तरीके। किसी विशेष पोषक तत्व की कमी होने से पूर्व ही उस पोषक तत्व को गोलियों, पीने की दवाई या इंजेक्शन के रूप में दे दिया जाता है। स्थानिक, एक विशेष क्षेत्र का।
समन्वित, संयुक्त या मिलाजुला। स्वास्थ्य, पोषण और शिक्षण का मिलाजुला रूप। समुदाय, किसी एक स्थान पर रहने वाले व्यक्तियों का समूह। संयंत्र, वह स्थान जहां खाने के लिए तैयार विशेष खाद्य पदार्थों का उत्पादन होता हो। सर्वांगीण विकास, हर तरह का विकास जैसे शारीरिक, मानसिक, सामाजिक। शिशु मृत्यु दर, एक वर्ष तक की आयु में होने वाली मृत्यु की दर। यह दर प्रति एक हजार जन्म लेने वाले शिशुओं पर निकाली जाती है। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।